नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का हमारे YouTube चैनल के ऊपर हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारी के 18 महीने के डीए एरियर का जल्द फैसला फैसला आने की पूरी उम्मीद जताई जा रही है। दो दिन के बाद नया साल शुरू होने वाला है और नई उम्मीदों के साथ यह नए साल का इंतजार हर कोई कर रहा है। इसी बीच केंद्रीय कर्मचारियों के लिए बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। एक रिपोर्ट के मुताबिक कर्मचारियों के 18 महीने के बकाया एरियर के भत्ते को लेकर सरकार की ओर से जल्द फैसला किए जाने की उम्मीद जताई जा रही है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, नए साल के ऊपर केंद्रीय कर्मचारियों को सरकार की तरफ से तोहफा मिलने की पूरी उम्मीद है। डिटेल से समझाते हैं तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को बजाइए ताकि हर गवर्नमेंट से रिलेटेड कर्मचारी से संबंधित पेंशन और संबंधित जितने न्यूज आती है उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंचे। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। नया साल शुरू होने के दो दिन बाकी हैं और नई उम्मीदों के नए इंतजार का हर कोई इंतजार कर रहा है। हर बीच केंद्रीय कर्मचारी की बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। एक रिपोर्ट के मुताबिक कर्मचारी के 18 महीने के बकाया एरियर को लेकर सरकार की ओर से जल्द फैसला किए जाने की उम्मीद है। ऐसा माना जा रहा है कि कैबिनेट की अगली बैठक में जो बकाया महंगाई जो भत्ता है को लेकर बातचीत हो सकती है। बकाया महंगाई भत्ते के साथ एक नए साल पर केंद्रीय कर्मचारियों को और एक तोहफा मिलने की पूरी संभावना है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, केंद्रीय कर्मचारियों को मिलने वाले महंगाई भत्ते में तीन फीसदी का इजाफा किया जा सकता है। अगर कर्मचारी के अठारह महीने के एरियर दिया गया तो कितने रुपए का बकाया भुगतान किया जा सकता है। गौरवता की बात तो ये कि नेशनल काउंसिल ऑफ ज्वाइंटिंग जो कंस्ट्रक्टिव मिनिस्ट्री की मांग है कि सातवें वेतन आयोग के तहत अठारह महीने के पेंडिंग जो एरियर का वंस टाइम सेटलमेंट कर दिया जाए। इसको लेके JCM department of personnel and training वित्त मंत्रालय के बीच में एरियर पर बातचीत की जा रही है। संभावना जताई जा रही है कि उनके अनुसार जो केंद्र सरकार की ओर से कर्मचारी को दी जाने वाले महंगाई भत्ते में इजाफा हो सकता है। हालांकि इसमें कितनी बढ़ोतरी होगी अब तक इसका कोई ऐलान नहीं हुआ, ये कहना है मुश्किल है कि ऐसा, लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि जो महंगाई भत्ता है वो इकतीस फीसदी से बढ़कर चौंतीस फीसदी हो सकता है। इसके अतिरिक्त जो बजट है 2022 का उसके ऊपर भी फिटिंग फीचर पर भी फैसला हो सकता है और कैबिनेट की मंजूरी मिलने पर इस बजट के खर्चे खर्चे के अंदर शामिल कर लिया जाएगा। न्यूनतम बेसिक सैलरी के कैलकुलेशन को अगर देखें तो केंद्रीय कर्मचारी की न्यूनतम बेसिक सैलरी अठारह हज़ार रुपये और अभी तक इकतीस फ़ीसदी के हिसाब से उन्हें पिचपन सौ अस्सी रुपये प्रति माह महँगाई भत्ता मिल रहा है। डीए में चौंतीस परसेंट की वृद्धि होने के बाद ये छः हज़ार एक सौ बीस रुपये प्रति माह हो जाएगा, यानी इसमें प्रति माह के हिसाब से पाँच सौ चालीस रुपये की बढ़ोतरी होगी। सालाना के आधार पर अगर देखें तो छः हज़ार चार सौ अस्सी रुपये का इजाफा देखने को मिलेगा। अधिकतम जो बेसिक सैलरी की अगर बात करें तो केंद्रीय कर्मचारी के लिए ये छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये और अभी इकतीस फ़ीसदी के हिसाब से इन्हें देखें तो सत्रह हज़ार छः सौ उनतालीस रुपये प्रति माह दिया जाता है। ऐसे में चौंतीस परसेंट के हिसाब से अगर डीए का कैलकुलेशन करते तो ये प्रति माह उन्नीस हज़ार तीन सौ चालीस रुपये हो जाएगा, यानी पूरे सत्रह सौ सात रुपये की बढ़ोतरी हो जाएगी। यही हिसाब सालाना के आधार पर कर्मचारी की सैलरी में बीस हज़ार चार सौ चौरासी रुपये बढ़ जाएँगे। तो दोस्तों, ये बहुत बड़ी लेटेस्ट अपडेट निकल कर सामने आई थी। तो आई होप आप लोगों को बनाई वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये बनाई वीडियो पसंद आई तो इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।